नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Arnav Hooda cricket tips में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया टूर ऑफ इंग्लैंड का फर्स्ट ओडीआई मैच के बारे में, जो खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच। वेन्यू की बात करें तो इंग्लैंड का home ground Trent Bridge ground में ये मैच खेला जाएगा। डेट की बात कर ले तो उन्नीस सितंबर को ये मैच खेला जाएगा। टाइमिंग तीन बज के तीस मिनट शाम को साढ़े तीन बजे ये मैच खेला जाएगा। लाइव आप सोनी स्पोर्ट्स और नेटवर्क पे देख सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ये मैच बनेगा पचास पैसे का मिनी जैकपॉट, अंडर पचास पैसे का महा जैकपॉट मैच बनेगा। और सबसे बड़ी बात, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा fancy fancy tips fancy tips दूंगा, कौन सा सेशन यस होगा, कौन सा सेशन not होगा। जो सीक्रेट टिप्स इसमें बताए जाएंगे मेरे भाई कि इस वीडियो को देखकर आप सेशन में मोटा पैसा कमा सकते हो। अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैट पे आती है तो सेशन यस होगा या नॉट होगा, अगर इंग्लैंड फर्स्ट बैट पे आती है तो सेशन कब यस होगा कब नॉट होगा। ये सारे कुछ डिटेल एनालिसिस के साथ इस वीडियो में बात करेंगे। बता दें आपको कि हमारे नाम से बहुत सारे फेक और फर्जी चैनल बने हुए हैं, तो आप कहीं फेक और फर्जी बारे में ना फंस जाओ। इसके लिए हमारा इकलौता एक ही व्हाट्सएप नंबर है double eight double seven one seven zero four zero six, जो पिछले छः सालों से मैं ऑपरेट कर रहा हूँ इस नंबर से। और पता नहीं मेरे नाम से कितने चैनल बने हुए हैं मेरे भाई कि जो फेक और फर्जी चैनल में फंस जाते हैं और इधर उधर जाके लॉस करा लेते हैं और फिर हमारे पास आते हैं मेरे भाई कि अर्नब भाई ये लॉस हो गया और आपके नाम से चैनल चल रहा है। तो बता दूं मेरे भाई कि अगर कोई भी ऐसा चैनल आपको दिख रहा है जहां पे इस नंबर के अलावा कोई भी दूसरा नंबर है तो सीधा आप ब्लॉक करो। और बाकी कॉलिंग की बात कर ले तो सत्तर सत्तर दस दस इक्यावन मेरा इकलौता कॉलिंग नंबर है। आप कभी भी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जब भी चाहो तब हमारे मैनेजर से बात कर सकते हो, कोई भी क्यूरी के लिए, अपना लॉस रिकवर करने के लिए। और ओडीआई मैच में, इंटरनेशनल मैच में या फिर लीग मैच में मोटा पैसा कमाने के लिए arnav hooda से जुड़ने के लिए, arnav hooda से बात करने के लिए इस नंबर पे अपना नाम और लिमिट लिख के double eight double seven one seven zero four zero six वाले नंबर पे मैसेज कर देना, आपको सारे क्यूरी की सॉल्यूशन मिल जाएंगे। बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के लास्ट पांच मैचों की स्टैट्स की, तो बोले ऑस्ट्रेलिया ने लगातार पांच के पांच मैच जीत कर आ रही है। वही इंग्लैंड की बात कर ले तो इंग्लैंड लास्ट के दो मैच जीती है, फिर एक मैच हारी है, फिर एक मैच जीती है, फिर एक मैच हारी है। तो पांच मैच में दो मैच हारी है इंग्लैंड और तीन मैच जीती है। अब बात करेंगे सबसे important point, fancy fancy at Trent Bridge, मतलब इस वेन्यू पे जिस मैच जिस वेन्यू पे ये मैच होने वाला है मेरे भाई, उस पे सेशन कैसा होगा ओडीआई का। तो बता दें कि ओडीआई में टोटल छः सेशन खुलते हैं, एक दस ओवर, एक बीस ओवर, तीस ओवर, पैंतीस, चालीस और पचास ओवर का। अब बता दें कि लास्ट के जो मैच में हुए हैं, लास्ट के मैच के जो स्टैट्स है, फर्स्ट इनिंग का फर्स्ट इनिंग का दस ओवर का सेशन छियालीस बना है, सेकेंड इनिंग में वही छप्पन बने हैं। और बीस ओवर की अगर सेशन की बात कर ले तो एक सौ एक फर्स्ट इनिंग में बने हैं और सेकेंड इनिंग में एक सौ पाँच। तीस ओवर में एक सौ सत्तावन और तीस ओवर में सेकेंड इनिंग में एक सौ बासठ बना है। वहीं पैंतीस ओवर की अगर बात कर ले तो एक सौ नवासी और एक सौ नब्बे, चालीस ओवर में दो सौ बीस और दो सौ बीस, पचास ओवर में तीन सौ सात और दो सौ पैंसठ। आपको बता दें कि यहाँ से आप देख सकते हो कि अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी मेरे भाई और छियालीस से नीचे सेशन मिलते हैं तो आप उसको यस कर लेना। अगर छियालीस के नीचे पाँच माइनस पाँच कर लेना और वहाँ पे आपको सेशन, मतलब आप समझ लो ना कि चालीस इकतालीस अगर सेशन मिलते हैं ऑस्ट्रेलिया के तो आपको सेशन यस करना है। वहीं अगर इंग्लैंड फर्स्ट बैट पे आती है और सेशन आपको पैंतालीस छियालीस ओपन होंगे तो इंग्लैंड अगर बैटिंग करने आएगी तो मेरे भाई सेशन not होगा, और ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करने आएगी तो सेशन यस यस होगा। ये इतना आप मोटा मोटी आप अपने दिमाग में डाल लो। बाकी बीस ओवर, तीस ओवर, पैंतीस ओवर, चालीस ओवर, पचास ओवर वो मैच के मोमेंटम के अकॉर्डिंग आपको हमारे टेलीग्राम पे टेलीग्राम पे तो अभी मेरे भाई अपडेट नहीं दिए जा रहे हैं सिक्योरिटी रीजन से। तो जो भी हमारा भाई, जो भी बंदे जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जो इस मैच में मोटा पैसा कमाना चाहते हैं, वो हमारे व्हाट्सएप नंबर जो पहले वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया हो, उस नंबर पे अपना नाम और लिमिट लिख के मैसेज कर देना मेरे भाई। फुल धमाकेदार प्रॉपर एंट्री के साथ, जहां से मैच में एंट्री मिलेगी वहां से मैच अपना होगा और फुल प्रॉफिटेबल सेशन करा के दिए जाएंगे। तो उस नंबर को अपने मोबाइल में सेव करके मैसेज करना मत भूलना मेरे भाई। अब बात करते हैं पेस वर्सेस स्पिन का, जो यहाँ पे स्टैट्स है, जो रिकॉर्ड है। लास्ट के दस मैच के स्टैट्स की अगर बात कर ले, रिकॉर्ड की बात कर ले, तो पेसर्स ने लिए हैं पचासी विकेट दस मैच में। वहीं स्पिन स्पिन बॉलर ने लिए हैं छप्पन विकेट। एक परसेंटेज की अगर बात कर ले मेरे भाई तो साठ परसेंट यहाँ पे अपर हैंड है पेसर्स के, पे, पे, पेसर बॉलर के, और चालीस परसेंट विकेट मिले हैं आपको स्पिन बॉलर के। हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर बात कर ले तो लास्ट दस मैच में इंग्लैंड ने जीते केवल तीन मैच और ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं सात मैच। आपको बता दें मेरे भाई कि ये overall head to head record है, लेकिन इंग्लैंड में मैच है तो इंग्लैंड में इंग्लैंड को हराना ऑस्ट्रेलिया के लिए उतना आसान नहीं होगा। काफ़ी कांटे का मुकाबला होगा, काफ़ी ताबड़तोड़ आक्रामक बल्लेबाजी दोनों तरफ से आपको देखने को मिलेंगे, हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। बाकी कंफर्म विनर के लिए आपको हमारा जो टेलीग्राम चैनल है आप उस पर भी ज्वाइन होकर आप अपडेट ले सकते हो मेरे भाई। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी अभी काम जो हो रहा है डायरेक्ट व्हाट्सएप पे हो रहा है, तो व्हाट्सएप पे कोई भी चार्ज नहीं लेंगे, एकदम बिल्कुल फ्री मैच कराए जाएंगे। तो उसके लिए आपको डरना नहीं है मेरे भाई, फ्री का माल है, एकदम अंदर करते जाओ और मज़े लेते जाओ। टोटल मैच यहाँ पे खेले गए इस वेन्यू पे मेरे भाई की two forty nine, batting first करते हुए बाईस मैच जीते गए और बैटिंग सेकंड करते हुए पच्चीस मैच जीते गए हैं। टाई दो मैच यहाँ हुए हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर का बात कर ले तो टू सिक्सटी वन रहा है। हाईएस्ट स्कोर चार सौ इक्यासी छः विकेट के लॉस पे इंग्लैंड के नाम है और लोएस्ट स्कोर तिरासी पे दस विकेट जो कि साउथ अफ्रीका के नाम है। एक सौ दो सौ दो सौ के नीचे जो स्कोर लगे वो तेरह मैच में लगे और दो सौ से लेकर दो सौ उनचास के बीच जो स्कोर लगे हैं वो आठ मैच में लगे हैं और स्कोर जो है दो सौ पचास से लेकर दो सौ निन्यानवे के बीच जो लगे वो सत्रह मैच में लगे हैं और तीन सौ के ऊपर मैच तीन सौ के ऊपर स्कोर जो है वो ग्यारह मैच में लगे हैं। तो आप देख सकते हो मेरे भाई कि यहाँ पे दो सौ के नीचे भी तेरह मैच में लगे और तीन सौ के ऊपर भी यहाँ पे ग्यारह मैच में लगे, मतलब लो स्कोर भी उतना ही हुए हैं और हाई स्कोर उतना ही हुए हैं। लेकिन कल के मैच में क्या होगा, हाई स्कोरिंग होगा, लो स्कोरिंग होगा, चेज का जैकपॉट होगा या डिफेंड का जैकपॉट होगा, ये सारे कोच आपको मैच के अकॉर्डिंग टाइम टू टाइम आपको अपडेट मिलते रहेंगे। हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर बात कर ले तो ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड का हेड टू हेड रिकॉर्ड में टोटल मैच खेले गए एक सौ छप्पन, ऑस्ट्रेलिया ने जीते अट्ठासी मैच और इंग्लैंड ने जीते तिरसठ मैच। यहाँ पे आप देख सकते हो हेड टू हेड में ऑस्ट्रेलिया का अपर हैंड है, ऑस्ट्रेलिया का एडवांटेज ज़्यादा है, ऑस्ट्रेलिया का विनिंग ज़्यादा है इंग्लैंड के सामने। टाई की बात कर ले तो दो मैच टाई हुए, हाईएस्ट स्कोर चार सौ इक्यासी जो कि इंग्लैंड के नाम है और लोएस्ट स्कोर एक सौ सत्तानवे जो कि ऑस्ट्रेलिया के नाम है। अब बात करेंगे दोस्तों गेम चेंजर प्लेयर की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो आप ड्रीम इलेवन में हेड टू हेड में छोटा पैसा लगा के छोटा प्रॉफिट करना चाहते हो, सेफ प्रॉफिट करना चाहते हो, तो आपको कौन सा गेम चेंजर प्लेयर होगा इस मैच में, ये सारे कुछ आपको बताएंगे स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए। तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आपको बता दें कि जोश इंग्लिस जो कि कंसिस्टेंसी के साथ बैटिंग करते आ रहा है और काफ़ी कंसिस्टेंट फॉर्म है इनका। ट्रेविस हेड ट्रेविस हेड के लिए ट्रेविस हेड आपको जब तक बैटिंग करते हुए रहें आपको सेशन बस आंख बंद करके यस करते चलना है मेरे भाई। काफ़ी गोल्डन टच में आपको ट्रेविस हेड दिख रहा है। अब टू ट्वेंटी ट्वेंटी में आप देख सकते हो कि सबसे बढ़िया पारी जो रहा है पूरे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वो किसी प्लेयर का रहा है तो वो ट्रेविस हेड का रहा है। स्कोर की बात कर ले तो जोश इंग्लिस ने बनाया है लास्ट के तीन मैच में, एक, एक मैच में पैंसठ रन, नौ रन, पैंतीस रन। ट्रेविस हेड की बात कर ले तो बासठ रन, वन थर्टी सेवन रन और चार रन। मिचेल मार्श की बात कर ले तो पंद्रह रन, जीरो रन और एक सौ सतहत्तर रन बनाए हैं। मैथ्यू शॉर्ट जो कि इकतालीस रन, इक्यासी रन और एक सौ तैंतीस रन, एक सौ चौंतीस रन की पारी खेले। मैथ्यू शॉर्ट इसलिए गेम चेंजर प्लेयर होगा मेरे भाई आपके लिए क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट गेन करके देगा, ठीक है। वहीं कैमरन ग्रीन जो दो ऑलराउंडर के तौर पे ये काफ़ी अच्छा आपके लिए पिक रहेगा, गोल्डन पिक रहेगा कैमरन ग्रीन, जो कि बैटिंग से खेले हैं, तीन तैंतीस रन बनाए हैं, सतहत्तर रन और सैंतालीस रन की पारी खेले हैं और तीन विकेट में एक मैच में जीरो विकेट मिला है इनको और दूसरे मैच में चालीस रन दिए हैं और दो विकेट इनके नाम रहा है और एक मैच में जीरो विकेट है।
मिचेल स्टार्क की बात कर ले तो तीन मैच में तीन विकेट लिए हैं और तैंतालीस रन दिए हैं, दो विकेट लेकर साठ रन दिए हैं और बारह रन देकर दो विकेट लिए हैं यहाँ पे। इंग्लैंड की तरफ से अगर बात कर ले तो हैरी ब्रूक जो कि लास्ट के तीन मैच में इकहत्तर रन, तैंतालीस रन और एक रन की पारी खेले हैं। Will Jacks छब्बीस रन, तिहत्तर रन और सत्रह रन की पारी खेले हैं। लियाम लिविंगस्टन जो कि पैंतालीस रन और सत्रह रन और दो दो रन की पारी खेले है। वहीं बैटिंग बैटिंग से ये स्कोर किए है और बॉलिंग से बता दें आपको कि एक मैच में जीरो विकेट मिला है, एक मैच में एक विकेट मिला है और एक मैच में एक विकेट मिला है इनको। जोफ्रा आर्चर की बात कर ले तो तीन विकेट, दो विकेट और छः विकेट जोफ्रा आर्चर के नाम है। सबसे बड़ी बात बता दूं जो कि आपको बहुत सारे प्लेयर को इनके बारे में नहीं पता होगा, लेकिन ये एक इमर्जिंग प्लेयर है इंग्लैंड के तरफ से जिनका नाम है जॉन एंड्रयू टर्नर। जी हाँ मेरे भाई, कि नाम में टर्नर लगा हुआ है, मतलब मैच का रुख यही कल मोड़ेगा। मतलब इंग्लैंड की इंग्लैंड के तरफ से अगर कोई बड़ा गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकता है तो जॉन एंड्रयू टर्नर होगा। बता दें आपको ये काफ़ी अच्छा बॉलर है, तो चार विकेट चार विकेट और दो विकेट इनके नाम भी रहा है। विनर प्रिडिक्शन की बात कर ले तो ऑस्ट्रेलिया के जीतने के चांसेस है अट्ठावन परसेंट और इंग्लैंड के जीतने के चांसेस है बयालीस परसेंट। अभी तक ये जो विनिंग रेशियो है, विनिंग परसेंटेज है मेरे भाई, विनिंग प्रेडिक्शन, ये अभी तक का कैलकुलेशन और पिछला रिकॉर्ड जो है, स्टैट जो है, पिच का, प्लेयर का, हेड टू हेड का, ये सारे कुछ को देखते हुए आपको विनिंग एनालिसिस किए गए हैं। बाकी कंफर्म विनर के लिए हमारे व्हाट्सअप नंबर पे WhatsApp number double eight double seven one seven zero four zero six, इस नंबर पे अपना नाम और लिमिट लिख के मैसेज कर देना। कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो तो सत्तर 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 दस दस इक्यावन वाले नंबर हमारा कॉलिंग नंबर है, इस पर कांटेक्ट कर लेना। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना मेरे भाई, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो का सीरीज आने वाला है इस चैनल पे। तो सबसे पहले इस चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, अपने दोस्तों में शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव, जय श्री राम, जय महाकाल।